कि जे इमेन 2015 में हाइड्रोकार्बन के पोश्चन से एक क्वेस्टन आया इन दी फॉलोइंग सिक्वेंस अफ रेक्षिंग रेक्षिंग क्या है बताता हूं तल्वीन on reaction with KMNO4 gives A, A is an unknown compound, A on reaction with SOCl2 gives B, B on reaction with H2NI in presence of birium sulfate gives C, so the product C is, चार आपस्टन हमारे पास, C6H5COOH, नि बन्योग एक्षिंग, C6H5CH3, नि तल्वीन, C6H5CH2OH, नि तल्वीन, C6H5CH2OH, नि बन्याइल, नि तल्वीन, C6H5CH2OH, नि बन्याइल, नि तल्वीन, C6H5 benzaldehyde, ठीक है न, इसमें आप देखें, कुल मिलाकर, तीन reactions involved है, पहली reaction है, पहली reaction है, side chain oxidation, side chain oxidation, side chain oxidation क्या होता है, अगर benzene के उपर, alpha position पर एक carbon हो, जिसके पास एक hydrogen जरूर हो, और चाहे कुछ भी हो, कितनी भी लंबी chain हो, कुछ भी group लगा हो, एक hydrogen जरूर हो, या फिर, या फिर benzene के पास, पहले carbon पर एक pie bond हो, pie bond सामने किस, किस, दूसरे element से बना हुआ, ये भी निश्चित नहीं है, कुछ भी मालूम नहीं है, फिर भी, अगर first carbon पर एक hydrogen हो, या pie bond हो, तो ऐसी situation में, इस compound को किसी strong oxidizing agent के साथ reaction करवाने पर, जैसे KMNO4, OH-, OH-, OH- की ज या फिर K2, CR2, O7, H2, SO4, या फिर, या फिर concentrated HNO3, इन में से किसी भी strong oxidizing agent के साथ, अगर आप इसे treat करेंगे, तो इस वाले carbon पर, पहले carbon पर, भले ये chain कितनी भी लंबी हो, इस पर आगे कुछ भी group लगे हो, कोई भी compound लगे हो, लेकिन पहले carbon पर COOH ग्रूप आ जाता है, यानि benzoic acid बन जाता है, this is called side chain oxidation, दूसरी reaction है, कि अगर कोई compound है, RCOOH और SOCL2 से reaction करवाएं, तो RCOCL बन जाता है, यह SOCL2 OH को CL में convert करता है, इवेन अगर आप ROH लेके करेंगे और SOCL2 से करें, तो RCL बन जाता है, ठीक है ना, तीसरी reaction है, तीसरी reaction है, लिनलास रिएजेंट की reaction, ठीक ना, लिनलास रिएजेंट क्या करता है, लिनलास रिएजेंट की बड़ी famous reaction है, रोजनमंड्स रिडक्शन, रोजनमंड्स रिडक्शन, ठीक ना, रोजनमंड्स रिडक्शन क्या होता है, RCOCL को अगर आप लिनलास से करवाएं, कि उन्हों लिखने की जरूत नहीं होती, अगर उन्हेंने बेरें सल्फेट लिख दिया तो समझे सब हो गया, और सल्फर, तो यह COCl जो है ना, वो CHO में कनवर्ट हो जाता है, इंपॉर्टन बात यह है कि इस बेरी डिफिकल्ट टू स्टॉप आर सी ओसी एल इन रेडक्शन प्रॉसेस अड़ी स्टेज अप सी एचो, यह एलकोहल बनके रोकना चाहिए, एसीड और एसीड के डेरिवेटिव सब रिडियूस होते हैं तो प्राइमरी एलकोहल तक जाते है लेकिन बीच के स्टेज पर अलडि हाइड पर रोक लेना यह बड़ी स्पस्फिक बात आथरो जो यूजन मंने किया था द्रीलियूस आप यह प्राइजें के निकल भी ले सकते थारो फटीन है इन टीनों रियेक्शन को यूज़ करके इन्होंने यह सिक्वेंस बनाया तो यह बन गया बेंजोईक एसीड ठीक है यह हमारा पहला प्रॉड़क्ट है इस बेंजोईक एसीड को इन्हों ने SOCL2 से रेक्षन करवाया तो यह बन गया बेंजोईल क्लोराइड यह हमारा दूसरा प्रॉड़क्ट है और इसको जब इन्होंने H2Ni और बेरियम सलफेट के साथ क्रीट किया जो लेंडला रियेजेंट है तो यह अल्डी हाइड पर आकर रुख गया ठीक है यह हमारा तीसरा प्रॉड़क्ट है और फाइनल प्रॉड़क्ट है तो मारा आंसर क्या होगा हमारा होगा D Benzel Di ठीक है ना इसको नोट करें